Good morning students, today we are going to start our remaining part of chapter 11 Name of topic is sharp and hooked beaks जो हमारे birds होते हैं, उनकी beaks के बारे में हम study कर रहे थे In previous lecture, तो हम आगे इसको continue करते हैं कि जिनकी क्या होती है beaks, hooked होती है और क्या होती है sharp Hooked means ऐसी hook जैसे Some fresh eating birds like eagles and vultures have strong, sharp and hooked beaks हमारे कुछ ऐसे flesh eating means जो मास्क खाते होते हैं birds उनकी जैसे eagle हो गए, vultures हो गए इनकी जो beaks हैं, वो क्या होती हैं, strong होती हैं, sharp होती हैं और hook means hook जैसी होती है These help them to pice and tear flesh तो easily वो क्या कर सकते हैं, किसी भी animal जिसका उन्होंने मास्क खाते हैं उसको easily tear कर सकते हैं, therefore 7 wigs इसलिए इन्हें कौन से wigs बोला जाता है, picing and tearing wigs बोला जाता है broad and flat wigs Butter words such as कौन से हो गए, जिनकी जे wigs क्या होती है broad होती है, choddy और flat समितल होती है हमारे जो butter words हो गए, जैसे duck and geese have broad and flat wigs कैसी wigs होती हैं, broad and flat इन्हें क्या बोलते हैं, sifting wigs बोलते हैं इनकी wigs को there are holes on either side of the wigs इनके क्या होते हैं, wigs के दोनों साइड पे उपर और नीचे holes होती हैं, छोटे-छोटे these wigs help them to dig in muddy water the holes help the water to flow out while keeping the insects and worms in the wigs तो ये wigs से क्या कर सकते हैं, अपनी wigs से easily muddy water means, जो चीकड़ वाला पानी होता है, उसको easily वहां से पोट कर सकते हैं, अपनी wigs से और इनके holes हैं, जब वहां से उस water को मिट्टी को पुटते हैं, तो क्या होता है बेटा उसमें जो insects हैं हो तो उनके मूह में चले साते हैं लेकिन जो पानी होता है वो उनकी होता है हुपो's और बीच में से नीचे निकल जाता है और जो insects warm होते हैं उनके मूह में रह जाते हैं तो उसे क्या कर लेते हैं? खा लेते हैं tisle shaped bites, किनके tisle shaped whip xuहुओ and जिनकी लॉंग होती है नेरो होती है कर लेती है उसको जहीज है चूस लेती है अपनी बीक से लॉंग ब्राइण पॉइंटेर इन दोनों पॉइंट्स में क्या डिफ्रेंसर इंके बीक्षै निए रस होता है ब्राइस को पैंगुइंस की होती है। इनकी पैंगुइंस की होती है। इतिसक्वाइड क्या होती है। लॉज एपने शिकार को पानी की बीच उनका शिकार होता है। उन्हें भी जे क्या कर लेते हैं अपनी लॉंग बीक से कैच कर लेते हैं प्रे को next is feet and class of birds अब हम क्या करेंगे birds के जो पैर और पंजों के बारे में study करेंगे उपर कुछ पिक्चर दे हुई है जो हमने उपर read किया broad and flat beak है जैसे चाही जल होती है ये क्या करते हैं डिक कर लेते हैं अपने नेस्ट बगयारा long and slender beak होती है long, broad and pointer beak होती है next is feet and class of birds birds have different types of class अलग-अलग type के पंजों होती है that perform different function अलग-अलग वो function करते होती है birds use their feet and class किस के लिए यूज करते हैं वो feet class का use walk करने के लिए, climb करने के लिए अगर अपने food को hold करने है उसे hold करने के लिए, swim करने के लिए perch on trees, class have कैसे होती है long, curved nails होती है ऐसे curved जैसे nails होती है बड़े-बड़े which are used for self-defense self-defense means अपना बचाव करने में help करते हैं the shape of birds' feet and class depend on their food habits and the way they move around जो birds के feet की shape होती है वो किसके उपर depend करती है उनके खाने के उपर depend करती है food habits के कौन सा वो खाना खाते है वैसे उनके feet और class होती है और कैसे इदर उदर वो चलते हैं trees पे चड़ते हैं क्या करते हैं उनके according उनके जो feet और class होते हैं next is waiting cranes, herons and stocks have long legs होती है with spread toes अलग-अलग toes होती है help them किसमें help करते हैं walk in muddy and shallow water without sinking sinking होता है without sinking means डूबने से बचाते हैं उनकी बड़ी long-long जो होती है legs होती है next is swimming birds that जो swim करते हैं तैरते हैं three toes होती है तीन आगे की तरफ और एक पीछे की तरफ at the back and the toes are joined by toes किसके साथ joined होती है flaps के काल जिनने हम क्या बोलते है babs बोलते है जैसे ये toes है ये किसके साथ युड़े होए है flaps के साथ इनने क्या बोलते है babs babs means jolly dar the babbed feet act like oars की तरह help करते हैं they help the birds to paddle through water वो पानी में paddle जैसे चलाते हैं जैसे उनकी help करते है ducks and swans have babbed feet जो deck होती है swans होती है उनके babbed feet होती है next is climbing bootpacker and parrot are climbing birds होती है they have two toes in front pointing upwards दो आगे की तरफ and दो क्या होती है back pointing downwards पीछे की तरफ पॉइंट करते है these types of class help them किसमें help करते हैं ये class hold करने में climb करने में and cling to the trees पे चड़ने में next is perching some birds जैसे sparrow होगे cross minus होगे इनके three slender toes होते है तीन आगे की तरफ and one at the back एक पीछे की तरफ these help them to hold up क्या करते हैं जो इनकी help से जो branches है उनको अच्छे से hold कर लेते हैं अगर उन्होंने सोना होता है branches पे तब भी easily क्या करते हैं सो सकते हैं ऐसे उनके जो claws होते हैं next is scratching birds like जो hands होते हैं fish hands होते हैं इनके strong legs होते हैं with three toes होते हैं जो sharp जिनके nails होते आगे की तरफ एक पीछे की तरफ one at the back this kind of claw is used to scratch the ground to dig out insect and grains ये क्या करते हैं scratch means खरोचना ये मतलब अगर किसी ground में क्या है green है जागो insect है तो अपने इतने nails इनके sharp होते हैं ये उनके साथ क्या कर लेते हैं toes के साथ इतने sharp होते हैं कि वो ground को scratch off कर लेते हैं पोट लेते हैं वहां से और उस insect या green को निकाल लेते हैं next is flesh eating flesh eating means क्या है owls and hucks have strong sharp and large curved glass जिने क्या बोलते हैं talons बोलते हैं जो owls होगे hucks होगे उनके क्या होते हैं strong sharp large curved glass होते हैं बहुत sharp होते हैं जिने हम क्या बोलते हैं talons बोलते हैं इस bird usually feed on small animals ये चोटे-चोटे animals को feed as a feed खाते हैं जैसे rat को खा गए frog insect को they use their talons to crush their prey hold them firmly and carry them away ये क्या करते हैं अपने talons के help से क्या करते हैं to crush their prey अपने शिकार को अच्छे से crush कर लेते हैं उसे पकड़ लेते हैं और कहीं दूर चले जाते हैं running birds like the ostrich have long, powerful, bare legs and strong feet होते हैं with the two sharp glass होते हैं they use their legs for defense के लिए अपनी legs को use करते हैं बचाब के लिए their legs are very strong होते हैं and are adapted to run fast और क्या होते हैं भागने में उनकी help करते हैं their strong leg muscles enable them to deliver a powerful kick उनकी इतनी strong legs होते हैं कि वो powerful kick भी लगा सकते हैं which could seriously injure or even kill an attacker वो इतनी जोर से लगा सकते हैं कि जो उनकी पे attack करते हैं वो मर भी सकते हैं या फिर बो क्या हो जायता है seriously injure means जखमी हो जाता है okay students thanks have a nice day